Tum Kyun Chale Aate Ho.
तो लोफी सॉन्ग को बनाने के लिए आपको ओपन कर लेना है अपना क्रोम ब्राउजर और यहाँ पे आपको सर्च करना है पिक्साबे। और इस वीडियो पे मैं आप लोगों को लोफी सॉन्ग बनाने के लिए पूरा स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ, जिसको अगर आप फॉलो करते हो तो आपको कोई भी कॉपीराइट क्लेम, कॉपीराइट स्ट्राइक वगैरह नहीं आएगा। और उसको किस तरीके से अपलोड करना है वो भी मैं आप लोगों को इसी वीडियो पे बताने वाला हूँ। तो आप लोग बस इस वीडियो के स्टेप्स को फॉलो करो। तो हम लोग यहाँ पे सर्च करेंगे पिक्साबे, कुछ इस तरीके से लिख लेना है और आपको सर्च पे क्लिक कर देना है। तो आपके सामने ये वाला वेबसाइट ओपन होकर के आ जाएगा। तो सिंपली इस पे क्लिक करेंगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। अब आप किस टाइप के लोफी सॉन्ग को बनाना चाहते हो, मान करके चलो कि आप रोमांटिक सॉन्ग्स पे बनाना चाहते हो या फिर सैड सॉन्ग पे बनाना चाहते हो, तो उसी तरीके से आपको यहाँ पे इमेजेस सर्च कर लेना है। तो फॉर एग्जांपल मैं आपको सैड सॉन्ग का बना करके दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे सर्च फॉर जो इमेजेस लिखा हुआ है यहाँ पे आपको क्लिक करना है और सैड सॉन्ग पे मैं आपको बना करके दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे उसी तरीके से मैं इमेज को सर्च करता हूँ। तो यहाँ पे एलोन लिखते हैं और यहाँ पे सर्च पे क्लिक कर देते हैं। तो देख सकते हो आपके सामने बहुत सारे फोटोज निकल करके आ चुके हैं। तो आपको यहाँ पे जो भी फोटो अच्छा लगता है आप यहाँ से कोई भी एक फोटो को सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। तो एज ए एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ से ये फोटो सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो देख सकते हो यहाँ पे आपको नीचे फ्री डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाता है। तो सिंपली आपको इस पे क्लिक कर देना है। क्लिक करोगे तो आपसे रिजोल्यूशन पूछेगा, तो आपको जिस भी रिजोल्यूशन में डाउनलोड करना है सिंपली इधर टिक मार्क करना है और आपको यहाँ पे डाउनलोड वाले पे क्लिक कर देना है। क्लिक करोगे तो आपसे एक ये कैप्चा वेरिफिकेशन करवाएगा। तो सिंपली आपको यहाँ पे नीचे जो बॉक्स दिख रहा है इसमें आपको टिक लगा देना है और टिक लगा करके नीचे डाउनलोड वाले पे क्लिक कर देना है। तो ये इमेज आपके गैलरी में सेव हो जाएगा। देख सकते हो यहाँ पे लिख करके आ चुका है फाइल डाउनलोडेड। तो ये तो हो गया हम लोगों का इमेज डाउनलोड हो चुका है। अब हम लोगों को डाउनलोड करना है अपना सॉन्ग, जिसको हम लोग लोफी सॉन्ग में कन्वर्ट करने वाले हैं। तो सॉन्ग को किस तरीके से डाउनलोड करना है वो मैं आपको यहाँ पे नहीं बता सकता। क्यों नहीं बता सकता? क्योंकि ये चीजें यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस के खिलाफ में आता है। अगर वो चीज मैं यहाँ पे बताऊंगा तो आप जो ये वीडियो अभी देख रहे हो ये वीडियो चैनल से उड़ जाएगा, मतलब डिलीट हो जाएगा, ठीक है। तो इसका सॉल्यूशन क्या है? इसका सॉल्यूशन यही है कि आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए इंस्टाग्राम लिंक पे जाकर के आप मुझे कांटेक्ट कर लेना, तो मैं आपको वहां से सिखा दूंगा। ओके, अब चलते हैं हम लोग नेक्स्ट स्टेप पे। तो नेक्स्ट स्टेप पे जाने के लिए हम लोग क्रोम को बंद कर देंगे और ओपन कर लेना है आपको अपना काइनमास्टर एप्लीकेशन। तो मैं आपको लेकर के चलता हूं फुल स्क्रीन पे, ठीक है।
ओके, तो यहाँ पे हम लोग अपना काइन मास्टर को ओपन करेंगे तो ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो सिंपली आपको क्रिएट न्यू पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको रेशियो सेलेक्ट कर लेना है सोलह रेशियो नाइन, ये वाला, ठीक है। ये सेलेक्ट करने के बाद आपको सिंपली नीचे क्रिएट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ से एक बैकग्राउंड ले लेना है। तो बैकग्राउंड के लिए मैं यहाँ से एक वीडियो ले रहा हूँ और इस वीडियो का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, तो आप वहाँ से उसको डाउनलोड करके अपने वीडियो में यूज कर सकते हो, ठीक है। कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहाँ से मैं उस वीडियो को सेलेक्ट करता हूँ। तो ये रही मेरी वीडियो और इसको मैंने यहाँ से सेलेक्ट कर लिया है। ओके, तो देख सकते हो नीचे ये आ चुका है। अभी हम लोगों को सिंपली यहाँ पे देख सकते हो कट का एक ऑप्शन है, तो सिंपली कट वाले पे क्लिक कर देना है और हम लोगों को आ जाना है इस बैकग्राउंड के फर्स्ट वाले पॉइंट पे। यहाँ से हमारा बैकग्राउंड का स्टार्टिंग पॉइंट है। ओके, इतना करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे लेयर पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको मीडिया पे क्लिक करना है और हम लोगों को वो फोटो सेलेक्ट कर लेना है जो हम लोगों ने अभी डाउनलोड करा पिक्साबे से। तो ये रही हमारी फोटो, इसको सेलेक्ट करेंगे कुछ इस तरीके से। तो देख सकते हो ये स्क्रीन पे आ चुका है। तो इसको जूम करने के लिए आपको यहाँ पे अपनी उंगली रखनी है। देख सकते हो जहाँ पे मैं टच कर रहा हूँ यहाँ पे उंगली रखनी है और, और इस तरीके से खींचना है, तो आपका जो फोटो है बड़ा हो जाएगा, ठीक है। और आप उसको अपने स्क्रीन पे कुछ इस तरीके से सेट कर लेना जहाँ पे भी आपको देखने में अच्छा लग रहा हो। इतना करने के बाद आप नीचे देख सकते हो यहाँ पे जो फोटो वाला लेयर है इसको यहाँ पे उंगली रखना है और इसको खींच करके बढ़ा लेना है। जितने मिनट का भी आपका सॉन्ग है उतने मिनट का आपको इस तरीके से खींच करके बढ़ा लेना है, ठीक है। एज एग्जाम्पल मैं यहाँ पे दो मिनट ऐसे ही कुछ रख रहा है, ठीक है। आप पूरे सॉन्ग में बढ़ा लेना। ओके, इतना करने के बाद आपको फर्स्ट पॉइंट पे आ जाना है और यहाँ पे कहीं भी एक ब्लैंक एरिया पे आपको टच कर देना है। ओके, इतना करने के बाद अब हम लोग डालेंगे इसमें अपने सॉन्ग को, जो भी हम लोगों ने कहीं से डाउनलोड करा उसको यहाँ पे डालेंगे। तो उस सॉन्ग को लाने के लिए आपको सीधे ऑडियो वाले पे क्लिक करना है और इधर आपको फोल्डर्स दिख जाएंगे, तो सबसे नीचे आ जाना है और आपको यहाँ पे फोल्डर पे क्लिक कर देना है। फोल्डर पे क्लिक करोगे तो आपके फ़ोन में जितने भी फोल्डर्स रहेंगे सब आपको यहाँ पे दिखना स्टार्ट हो जाएगा। तो सिंपली आपने जिसमें जिस फोल्डर में भी सॉन्ग को डाउनलोड करके रखा उस फोल्डर में चले जाना। तो मेरा सिंपली डाउनलोड वाले फोल्डर में है, देख सकते हो ये रहा मेरा सॉन्ग। तो इस पर एक बार क्लिक करना है तो आपको यहाँ पे प्लस का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो सिंपली इस पर क्लिक कर देना है, प्लस वाले पे क्लिक कर देना है। ओके, क्लिक करोगे तो आपका सॉन्ग नीचे देख सकते हो यहाँ पे आ चुका है। और उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पे कट वाले पे क्लिक कर देना है। ओके, इतना करने के बाद मैं आप लोगों को यहाँ से थोड़ा सा प्ले करके दिखा देता हूँ। ये सॉन्ग अभी लोफी सॉन्ग में कन्वर्ट नहीं हुआ है। ओके, अभी इसमें चेंजेस करने बाकी हैं, तो मैं आपको अभी प्ले करके दिखा देता हूँ।
तो देख सकते हो यहाँ पे हमारा सॉन्ग यहाँ पे आ चुका है। अब हम लोग इसमें करेंगे इसको एडिट, इस वॉइस को एडिट करना है, ठीक है। तो इसको एडिट करने के लिए यहाँ पे इसको सॉन्ग को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद आपको चले जाना है वॉइस इनवेलप में, ये वाले ऑप्शन पे, ठीक है। इस पे आपको क्लिक करना है और इसको कम करके कुछ फिफ्टी परसेंट को रख लेना है, ठीक है। कुछ इस तरीके से फिफ्टी परसेंट आपको कर लेना है। तो यहाँ पे मैं फिफ्टी परसेंट इसको कर लेता हूँ। इस तरीके से आपको कर लेना है। करने के बाद सिंपली आपको यहाँ से बैक कर देना है। बैक करने के बाद आपको चले जाना है रिवर्ब पे, ठीक है। यहाँ पे एक आपको ऑप्शन दिख रहा है, रिवर्ब पे क्लिक करना है और इसको स्क्रॉल करोगे तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा स्प्रिंग रिवर्ब, ठीक है। ये वाला ऑप्शन आपको इसको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। सेलेक्ट करने के बाद आपको सिंपली यहाँ से आपको बैक कर देना है। बैक करने के बाद आपको चले जाना है वॉइस चेंजर, ये वाले पे। वॉइस चेंजर पे आने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे इसको स्क्रॉल करना है और आपको ये ग्रोल वाला सॉरी ग्रोल वाला ऑप्शन यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। कुछ इस तरीके से सेलेक्ट करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे बैक कर देना है। बैक करने के बाद आपका यहाँ पे काम हो चुका है, ठीक है। वॉइस में जो भी चेंजेस करने थे सारे चेंजेस हम लोगों ने यहाँ पे कर दिए। अभी भी हम लोगों का ये सॉन्ग लोफी सॉन्ग में कन्वर्ट नहीं हुआ है। कैसे कॉपीराइट क्लेम, कैसे कॉपीराइट स्ट्राइक से बचना है, पूरा स्टेप बाय स्टेप फॉलो करो, तभी वो पॉसिबल हो पाएगा, ठीक है। तो इसके लिए अब हम लोग डालेंगे इसमें टेक्स्ट कि किस रिलेटेड ये सॉन्ग है, ओके। तो जैसे कि एक सैड सॉन्ग है तो मैं यहाँ पे सैड सॉन्ग ऊपर पे लिख दूंगा। तो लिखने के लिए आपको लेयर वाले पे क्लिक करना है। लेयर वाले पे क्लिक करने के बाद टेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको लिख लेना है सैड लोफी सॉन्ग, ठीक है, कुछ इस तरीके से। लिख लेने के बाद यहाँ पे आपको सिंपली ओके पे क्लिक कर देना है। तो देख सकते हो हमारा जो टेक्स्ट था वो आपको स्क्रीन पे दिख जाएगा। तो अभी हम लोग इसको थोड़ा सा अट्रैक्टिव बनाएंगे। तो अट्रैक्टिव बनाने के लिए हम लोग इसके फॉन्ट को चेंज करेंगे। तो सिंपली आपको यहाँ दिख रहा है फॉन्ट का ऑप्शन, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको जो भी फॉन्ट अच्छा लग रहा है ले सकते हो, ठीक है। मैं यहाँ पे ये वाला ले रहा, नोटो सेरिफ बोल्ड इटैलिक वाला। इसको सिलेक्ट करके सिंपली आपको ऊपर टिक वाले पे क्लिक कर देना है, ओके। इतना करने के बाद इसको आपको थोड़ा सा बड़ा कर लो ताकि देखने में ये अच्छा लगे और अपने स्क्रीन के बीचों बीच पे ये सेट कर लो कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो अभी इसको थोड़ा सा हम लोग और अट्रैक्टिव बनाएंगे। तो अट्रैक्टिव बनाने के लिए इसको नीचे करेंगे और हम लोग क्लिक करेंगे यहाँ पे आउटलाइन पे, ठीक है। तो आउटलाइन पे क्लिक करेंगे और इसको इनेबल कर देंगे। इनेबल करने के बाद इसको बैक कर लेना है और फिर क्लिक करना है आपको शैडो पे।
शैडो को भी आपको इनेबल कर देना है और यहाँ से इसको बैक करेंगे और फिर आपको ग्लो पे क्लिक कर देना है और ग्लो को भी यहाँ से इनेबल कर देंगे। और इसमें आपको जो भी कलर वगैरह डालना है आप यहाँ से कलर पे क्लिक करोगे और जो भी कलर आपको लेना है ले सकते हो, ठीक है। कुछ इस तरीके से अपने मनपसंद से कलर ले लेना, ठीक है। इतना करने के बाद सिंपली आपको बैक कर देना है, फिर से एक बार बैक कर देना है और यहाँ पे नीचे देख सकते हो ये जो आपका टेक्स्ट वाला लेयर है इसको सेलेक्ट करना है और जितने मिनट का आपका सॉन्ग है उसको कुछ इस तरीके से मतलब आगे की ओर बढ़ा लेना है, ठीक है, जितना भी मिनट का आपका सॉन्ग हो, ठीक है। तो मैं एग्जाम्पल के लिए इतना ही रखता हूँ, आपको पूरे सॉन्ग में कर लेना है। तो ये हो गया आपका लोफी सॉन्ग बन करके तैयार। अब मैं आपको प्ले करके इसको दिखा देता हूँ कि कैसा बना है ये, ठीक है। तो यहाँ से मैं आपको प्ले करता हूँ।
तुम क्यों चले आते हो?
ओके, तो देख सकते हो कुछ इस तरीके से हमारा लोफी सॉन्ग बन करके तैयार हो चुका है। अब इसको अपलोड कैसे करना है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ, ठीक है। उससे पहले इसको एक्सपोर्ट कैसे करना है वो भी सीख लो, ठीक है। तो एक्सपोर्ट करने के लिए आपका मान करके चलो सॉन्ग इतना है, मतलब पूरे सॉन्ग्स पे है, और आपका ये जो पार्ट फालतू का पार्ट इधर जो राइट साइड में जो पार्ट है उसको आप लोगों को सबसे पहले कट कर लेना है। तो कट करने के लिए यहाँ पे देखो ये व्हाइट पार्ट एक्स्ट्रा पड़ा हुआ है, तो इसको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के लिए ट्रिम एंड स्प्लिट पे आपको जाना है और यहाँ पे ट्रिम राइट कर देना है, तो ये कट हो जाएगा। देख सकते हो कट हो चुका है। उसके बाद इसी तरीके से ये फोटो वाले पार्ट को भी सेलेक्ट करेंगे और ट्रिम पे जा करके ट्रिम राइट करके कट कर देना है, ठीक है। मैं एज ए एग्जाम्पल बता रहा, आप अपना पूरा सॉन्ग देख लेना कि आपका पूरा सॉन्ग कहाँ पे ख़त्म हो रहा है। ओके, तो यहाँ पे फिर से यहाँ पे देखोगे ये जो वॉइस का टेक्स्ट है, सॉरी वॉइस का जो लेयर है वो भी यहाँ पे बड़ा है, तो सिंपली यहाँ पे भी ट्रिम राइट करके इसको कट कर देंगे, ठीक है। तो अब हम लोग यहाँ से इसको एक्सपोर्ट करने के लिए यहाँ पे आपको ऊपर में ये एरो वाला साइन दिख रहा है, इस पे आपको क्लिक कर देना और जिस भी रिजोल्यूशन में आपको एक्सपोर्ट करना है वो आप सेलेक्ट कर लेना। सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे सेव एज वीडियो पे क्लिक कर देना है। तो देख सकते हो आपका वीडियो है वो सेव होना स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। अब इसको अपलोड कैसे करना है, क्रेडिट कैसे देना है जिससे कि हम लोगों को कोई कॉपीराइट क्लेम नहीं आए, कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं आए, वो अब मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ, ठीक है। तो इसको यहाँ से बंद करेंगे काइनमास्टर को। काइनमास्टर को बंद करने के बाद आपको ओपन कर लेना है अपना क्रोम। क्रोम ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है, जैसे कि ये सॉन्ग था तुम क्यों चले आते हो, ठीक है। तो आपको यहाँ पे उसी सॉन्ग का नेम लिख लेना है, ठीक है, जो जिस सॉन्ग पे आपने जिस भी सॉन्ग को आपने लोफी सॉन्ग में कन्वर्ट करा है उस सॉन्ग का नेम लिखना है और लास्ट में क्रेडिट लिख लेना है कुछ इस तरीके से, और आपको सर्च पे क्लिक कर देना है। तो सर्च पे क्लिक करोगे तो आपके सामने बहुत सारे वेबसाइट्स खुल करके आ जाएंगे। तो देख लेना, किसी भी वेबसाइट को ओपन करना और उसमें आपको क्रेडिट दिया हुआ मिल जाएगा, ठीक है, कि वो सॉन्ग को किसने मतलब लिखा, किन्होंने मतलब कि गाया और कौन से मूवी का वो सॉन्ग है। कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे देख सकते हो, डिटेल देखने को मिल जा रहा है, ठीक है। तो सिंपली आपको यहाँ से इसको कॉपी कर लेना है। ये तो हो गया सॉन्ग का क्रेडिट, ठीक है। इसको यहाँ से आप कॉपी कर लेना और अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिख देना है, ठीक है। ये हो गया सॉन्ग का क्रेडिट। अब आपको देना है डिस्क्लेमर, ठीक है। तो डिस्क्लेमर देने के लिए आपको फिर से यहाँ सर्च वाले पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे लिख लेना है कॉपीराइट डिस्क्लेमर, ओके। इतना लिख के आपको सर्च पे क्लिक कर देना है। सर्च पे क्लिक करोगे तो आपके सामने ये वाला वेबसाइट खुलेगा, गूगल का ये साइट है, ठीक है। इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने ये देख सकते हो, ये लिखा हुआ आ चुका है। तो आपको यहाँ से कॉपीराइट डिस्क्लेमर जहाँ से लिखा हुआ यहाँ से लेकर के यहाँ तक आपको कॉपी कर लेना है और इसको भी अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लगा देना है। अगर आपको ये चीज़ें लिखने नहीं आ रहा तो आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को ओपन कर लेना, मैं वहाँ पे लिख दूंगा, तो आप वहाँ से इसको भी कॉपी कर सकते हो, ठीक है। और आप सीख भी सकते हो कि कैसे उसको लिखना है, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक जरूर कर लेना। तो मैं उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।